उसकी यादों ने उगा रखे हैं कई सूरज, शाम का वक्त भी आए तो शहर लगता है। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त कवि आदि गणेश। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का और प्रारंभ करते हैं कक्षा 12 की जो आरोह है भाग 2 पुस्तक हमने प्रारंभ कर रखी है, उसका तीसरा अध्याय कुँवर नारायण साहब की जो हम कविता <coughs> कविताएं देख रहे हैं उसके अंदर आज उसका दूसरा पार्ट है। यानी कल हमने पढ़ी थी कविता के बहाने रचना और आज हम पढ़ेंगे कुँवर नारायण साहब की बात सीधी थी पर। यहाँ से अक्सर है जो सवाल पूछा जाता है और पूछा जाता भी रहा है पहले भी। बात सीधी थी पर इस रचना को पढ़ेंगे, इसके भावार्थ को है जो समझेंगे। पहले रचना का वाचन कर लेते हैं और टेलीग्राम चैनल से आप नहीं जुड़े हैं अभी तक तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, कवि आदि गणेश हिंदी नाम से, जिस पर अड़तालीस सौ पचास से अधिक लोग जुड़े हुए हैं, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर मैं सवाल वगैरह डालता रहता हूँ। इस वीडियो को भी लाइक कर दें, शेयर करें सभी दोस्तों के साथ ताकि वो भी जुड़कर लाभ ले सके निःशुल्क रूप से जो अपनी क्लासें चल रही है उनका। और पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। चलिए साहब वाचन करते हैं कविता का। बात सीधी थी पर। बात सीधी थी पर एक बार भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा तोड़ा मरोड़ा घुमाया फिराया कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए, लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेंच को खोलने की बजाय उसे बे बेतरह कसता चला जा रहा था, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाह वाह। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। जोर जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वह भाषा में बेकार घूमने लगी। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से न तो उसमें कसाव था न ताकत। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पोंछते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? ये थी रचना। अब देखिए इसका अर्थ समझते हैं। बहुत बिल्कुल खोपड़ी को खुला रखना, साधारण तरीके से इसका अर्थ समझते जाना, इतना क्लिष्ट है जो नहीं है।
तो देखिए कवि महोदय यहाँ पर क्या कहते हैं कि बात सीधी थी पर एक बार भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। यानी कवि साहब कहते हैं कि मेरे मन में एक सीधी सरल सी बात थी जिसको मैं क्या कहना चाहता था। <coughs> मेरे मन के अंदर कोई बात आई, बिल्कुल स्पष्ट थी, सीधी सरल थी, जिसको मैं क्या कहना चाहता था बिल्कुल सरल तरीके से, परंतु उसको व्यक्त करने के लिए बढ़िया सी भाषा के प्रयोग करने से भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। बात सीधी थी, एक बार स्पष्ट करना चाहता था, लेकिन भाषा के चक्कर में मैं चाहता था कुछ प्रभावशाली ढंग से मैं इसको है जो व्यक्त करूं, लोगों के सामने अभिव्यक्त करूं इसको, तो उस <coughs> भाषा के चक्कर में बढ़िया से व्यक्त करने के चक्कर में, भाषा का प्रयोग करने के चक्कर में, अर्थात यूँ कहें कि एक लैंग्वेज का अपना भाषाई प्रभाव दिखाने के प्रयास के चक्कर में उसकी जो सरलता थी वो क्या है, समाप्त हो गई। जरा क्या टेढ़ी फंस गई, यानी उसकी सरलता क्या हो गई, समाप्त हो गई। यानी कि कोई सीधी सीधी बात है, सीधी स्पष्ट बात है, उसको बड़ा चढ़ा कर कहने की इसको मैं इस तरीके से बोलूँगा लोग अट्रैक्ट हो जाएंगे, प्रभावशील हो जाएंगे, उस तरह के शब्दों के प्रयोग की वजह से वो क्या जरा टेढ़ी फंस गई, यानी कि उसका जो प्रभाव था या यूं कहें कि उसकी जो सरलता थी बात की, वो क्या है, समाप्त हो गई। या इसका आशय हम यूं भी ले सकते कि शब्द जाल में सरल बात भी क्या जटिल हो गई है। ठीक है, उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा, तोड़ा मरोड़ा, घुमाया फिराया कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए, लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी है जो पेचीदा होती चली, पेचीदा यानी जटिल कठिन। <coughs> तो कवि क्या कहता है, फिर मैंने क्या बात तो अब टेढ़ी फंस हो गई, सरलता तो उसकी नष्ट हो गई, लेकिन फिर उसको पाने के चक्कर में, यानी कि कवि यहाँ पर कह रहा है कि उस बात को कहने के लिए मैंने भाषा को यानी कि शब्दों को बदलने का प्रयास किया, <coughs> उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा, तो कि वो सरलता वापस बरकरार हो जाए, जो मैं कहना चाहता हूँ स्पष्टता से कह दूँ, तो उसने क्या फिर शब्दों को मैंने बदलने का प्रयास किया, भाषा को उल्टा पुल्टा, शब्दों को इधर उधर जोड़ा, कांटा छाटा और आगे पीछे किया। मैंने ऐसा इस प्रयास इसलिए किया क्यों, उसे पाने की कोशिश में जो उसका मूल बात नहीं सरलता वो व्यक्त हो सके, उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा, उल्टा पलटा यानी उसे उसे किसे, भाषा की सरलता को वापस, <coughs> जो मूल बात थी सहजता सरलता थी उसको व्यक्त करने के लिए। तो ये सारा काट छाट किया, उल्टा पलटा शब्दों को आगे पीछे किया, लेकिन फिर क्या हुआ, तोड़ा मरोड़ा घुमाया फिराया की बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए। तो फिर आगे क्या कहता है कि मैंने कोशिश भी की आगे भी कि मेरे मन की बात है जो सहजता सहजता से व्यक्त हो जाए। मैंने ये कोशिश भी की कि जो भाषा का जाल है वो उससे या तो छूटकर बाहर आ जाए या, परंतु ये दोनों बातें ये जो नहीं हो रही थी कि या तो बात बन जाए या फिर या तो कि बात बात घुमाया फिराया कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर है कि या तो बात बन जाए बिल्कुल जो मैं कहना चाहता हूँ वो सरलता से मैं अभिव्यक्त कर सकूँ, या फिर ये जो चक्कर फंसा हुआ इसे बाहर निकल जाऊँ मैं कैसे जैसे कर जाए, ये जंजाल छूटकर बाहर आ जाए। परंतु ये दोनों ही बातें जो बनी नहीं, लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। तो बाद में उसको सरलता से कहने के चक्कर में शब्दों को तोड़ मरोड़ कर <coughs> आगे पीछे करने के चक्कर में स्थिति इतनी ख़राब हो गई प्रयास करते करते कि भाषा क्या है और ज़्यादा पेचीदा हो गई, और ज़्यादा जो जटिल हो गई, कठिन हो गई, और मेरी बात क्या है उस जाल में उलझ कर है जो रह गई हूँ समझो। तो इस तरह भाषा का परिष्कार करने के चक्कर में बात और भी क्या हो गई, जटिल हो गई। चमत्कारी कुछ प्रभावशाली शब्दों के प्रयोग लाने के बार बार प्रयास की वजह से भाषा क्या हो गई, और भी जो जटिल हो गई। तो ये तो आपको ध्यान में जो ये कविता है अपनी कोई दूसरा नई कविता संग्रह से ली गई है और <coughs> मुक्त छंद का प्रयोग हुआ है। आगे देखिए, तो ये बात हो गई सारी की सारी। अब आगे क्या होता है, सारी मुश्किल सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेंच को खोलने के बजाय उसे बेतरह कसता चला जा रहा था, क्योंकि इस तरह करतब पर कि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाह वाह। आखिरकार वही हुआ। चलिए इतना देख लेते हैं पहले क्या कह रहा। शब्द देखें तो धैर्य का धीरज हो जाएगा, बेतरह है, इसका जरूर ध्यान में रखना, बुरी तरह, बेतरह नहीं बेढंग से कह सकते हैं, बुरी तरह, ठीक है। तमाशबीन, तमाशबीन भी जरूर ध्यान में रख लीजिएगा। दर्शक, तमाशा देखने वाले, दर्शक कह सकते हैं या तमाशा देखने वाले भी कह सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेंच को खोलने के बजाय उसे बेतरह कसता चला जा रहा था। तो कवि साहब यहाँ कहते हैं कि भाषा के चक्कर में बात जो इस प्रकार से फंस फंस गई है उसे धैर्यपूर्वक धीरज के साथ, पेशेंस के साथ सुलझाने की कोशिश <coughs> करने पर वे और है जो अधिक उलझ गई। सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेंच को खोलने के बजाय उसे बे बेतरह कसता चला जा रहा था। मतलब है कोशिश कर रहा था धीरज के साथ मैं इसको ठीक कर दूं, ठीक कर दूं, वापस जो सहज भाव है इसका स्पष्ट जो मैं कहना चाहता हूँ वो आ जाए, लेकिन उसके करने के प्रयास में वो क्या और अधिक है जो उलझती जा रही थी। जिस प्रकार पेंच ठीक से न लगे तो उसे खोलकर बार बार कसने से उसकी चूड़ियाँ मर जाती है। मैं पेंच को खोलने के बजाय उसे बेतरह कसता चला जा। आपको पता है, आपने कभी जो लाइट फिटिंग करते हैं या कोई और कोई पेच <coughs> होता है उसको अगर आप सही से नहीं कसोगे तो फिर ज़्यादा कस देने की वजह से क्या होता है, वो फ्री हो जाता है। तो मैं पेच को खोलने के बजाय, पेच खोलने वाला क्या मतलब था यहाँ पर, उस भाषा की जो सहजता उसको लाने के चक्कर में था, लेकिन पेच ठीक से लगा लगा नहीं और उसे खो, खोल खोल कर बार बार मैं कसने के चक्कर में था तो उसकी क्या है, चूड़ियाँ मर गई हूँ समझिए। ठीक है, बात यहाँ तक तो हो गई। और फिर ज़बरदस्ती करने के चक्कर में प्रयास है जो निष्फल हो जा, कसता चला जा रहा था मैं बिल्कुल उसको, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाह वाह। और वो कसता क्यों चला जा रहा था? कसता इसलिए भी चला जा रहा था कि जो ये काम कर रहा था उसको वाह वाह करने वाले और शाबाश देने वाले लोगों की कमी नहीं थी। यार अब कोई कविता लिख दी, कोई सुना रहा है तो कई मजे लेने वाले भी होते हैं, और वाह वाह क्या कविता लिखी है, शानदार, बहुत शानदार, मज़ा आ गया। पता है उसमें कुछ नहीं है पर वो तमाशबीन है, दर्शक है, मज़े लेने वाले हैं। तो ऐसा गलत काम करने पर भी वाह वाह करने वाले और तमाशबीनों की शाबाशी देने वालों की यह कमी नहीं थी। यानी कि उसके <coughs> उन लोगों के प्रोत्साहन से मेरी उलझन है जो और भी बढ़ गई, और ये बात है जो बिगड़ने से, वे बात बिगड़ने से खुश होते थे साहब, क्योंकि लोगों को जिनको पता चल जाता नहीं आदमी गलत है, यानी कि ये जो बात कह रहा है वो गलत है, तो वो और उसका मज़ा लेते हैं कि ये हमें तो पता है कि गलत है तो हम तो उसको चढ़ा देंगे कि वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और जब कोई जानकार लोगों को समझ में आएंगे, ज्ञानी लोगों के पास में बैठेगा तो इसका वो खिल्ली उड़ाएंगे, क्या किया है ये। तो वो जो तमाशबीन लोग होते हैं, जो दर्शक होते हैं, इस तरह के मजाक उड़वाने वा-, उड़ाने वाले, जिनको मज़ा आता है, वो चाहते यही कि ये, ये इसका, इसको नीचा दिखाया जाए लोगों के सामने। <coughs> तो उसकी उलझन और बढ़ गई थी कि ये वाह वाह भी कर रहे हैं, तो अब वो बंद भी नहीं कर सकता कि यार ठीक नहीं है। तो उलझन और भी बढ़ गई और वे बात बिगड़ने से जो, जो तमाशबीन थी वे क्या खुश होते थे। और आखिरकार क्या वही हुआ जिसका मुझे डर था। अब पेच वाली स्थिति ले सकते हो, पेच को कसते हैं आप, टाइट करते हैं तो ढील वो हो जाता है, फ्री हो जाता है। उसी तरह बात को, कविता के अंदर शब्दों को <clears throat> और अच्छे से प्रस्तुत करने के चक्कर में उलझता ही चला गया। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था, जोर ज़बरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वह भाषा में है जो बेकार घूमने लगी। तो भाषा के साथ अगर आप ज़बरदस्ती करने का परिणाम क्या हुआ कि कवि को जिसका डर था कि यार मामला कोई पूरा ही गड़बड़ नहीं हो जाए, तो भाषा को तोड़ने मरोड़ने से <coughs> तोड़ने मरोड़ने के चक्कर में जो उस भाषा का मूल भाव था, जो केंद्र बिंदु के अंदर जो बात थी, जो कहना चाह रहा था, वो प्रभाव है जो सारा का सारा क्या हो गया, नष्ट हो गया। बात की चूड़ी मर गई, मुझे डर था जोर ज़बरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई। बात की चूड़ी मरने से तात्पर्य यहाँ पर क्या है, भाषा का जो मूल भाव था, भाषा का जो मूल भाव था वो क्या प्रभाव है, क्या हो गया, नष्ट हो गया साहब। और वह भाषा में जो बेकार घूमने लगी, यानी कि पेंच को ज़बरदस्ती कसने से उसकी चूड़ी है जो मर गई और पेंच है जो बेकार में ही घूमने लगा। तो इस प्रकार भाषा की बनावट के चक्कर में जो मूल कथ्य था, मूल जो भावना थी, मूल जो केंद्र में जो बात थी, वो क्या है, व्यर्थ प्रयुक्त होती रही, उसका कोई है जो मतलब है जो नहीं निकला। तो इसमें बात की चूड़ी में रूपक अलंकार हो जाएगा आपके। और <coughs> पेचकस पेच कसना यानी मुहावरे का प्रयोग भी हुआ यहाँ पर। साफ सुनाई, जोर जबरदस्ती में अनुप्रास अलंकार है, सहस है और जय जय। ठीक है, आखिरी पंक्तियां देखते हैं। हार कर मैंने उसे कील की तरह जो उसी जगह ठोक दिया। आपको पता है जब पेच कसते हैं तो फ्री हो जाता है, तो फिर क्या करते हैं, बस कील की तरह जैसे हथौड़ी से ठोकते हैं, कील <coughs> कील को ठोक देते हैं कि कैसे जैसे अटक जाए तो। तो उसी तरह यहाँ पर हो रहा है आगे कि हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया, ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से न तो उसमें कसाव था न ताकत थी। पेच को ठोक देते हैं ऊपर से तो आपको ठीक लगता है, लेकिन अंदर वो लूज ही रहता है। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पहुंचते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना है जो कभी नहीं सीखा। तो यहाँ पर क्या होता है, कसाव यानी कसावट, सहूलियत यानी सरलता से, आसानी से। तो कवि साहब क्या कहते हैं कि भाषा को जो तोड़ मरोड़ थी उसमें पेच कसने में लगे रहने से <coughs> वो पूरी तरीके से असमर्थ हो जाता है कवि। तो फिर क्या होता है, जब पेच को आप कसते रहते हो कसते रहते हो फ्री हो जाता है, तब क्या करते हो, <coughs> चलो रे यार किल की तरह ठोक देते हैं। तो जब वो उस बात को, उस मूल भाव को सहजता में लाने से जब असमर्थ हो गया कवि पूरी तरीके से, तब अपनी अभिव्यक्ति को क्या लोगों को सामने और चमत्कारपूर्ण तरीके से प्रदर्शित करने के चक्कर में कुछ न कुछ नए नए शब्दों को ठूंस ठूंस कर इसी प्रकार उसे उसको जोड़ दिया, यानी कील की तरह ठोक दिया। जिस प्रकार चूड़ी मर जाने पर पेंच को कील की तरह जो ठोक दिया जाता है, <coughs> उसी प्रकार उसने भी कथ्य को जो फिर स्पष्ट किया। अब देखिए उसमें क्या होता है। अब वो ऊपर से तो ठीक ठाक पर अंदर से न तो उसमें कसाव था न ताकत थी। जिस प्रकार पेच के अंदर ठोक देते हैं तो ऊपर से वो लगता तो है कि ठीक है मामला, लेकिन अंदर उसके क्या होता है, कसाव नहीं होता है, न उसके अंदर ताकत होती। इसी प्रकार कविता में वो चमत्कारी शब्दों का तो प्रयोग कर लेता है, तो ऊपर से तो कविता ठीक ठाक लगती है यार, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, लेकिन जब देखें तो उसके अंदर न तो शब्दों के अंदर कोई गहराई थी, शब्दों के अंदर न तो <coughs> कोई गहराई थी और न कोई कसावट थी, मतलब कि उसकी जो प्रभाव था उसका शब्दों का, उस कविता का वो प्रभाव है जो उसके अंदर बिल्कुल नदारत था। जो प्रभाव होना चाहिए था वो प्रभाव उसके अंदर बिल्कुल है जो नहीं रहा उन शब्दों के अंदर, उन <coughs> उस कविता के अंदर। तो बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, अब बात ने, कवि कहता है कि तब बात ने शरारती बच्चे की तरह जो मुझसे खेल रही थी उसने पूछा मुझे, क्या मुझे पसीना पहुंचते देख कर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा। तो वो जो बात जो बात है वो शरारती बच्चे की तरह थी, तो वो पूछती है कवि से यहाँ पर कि तुम व्यर्थ ही इन शब्दों के साथ खेल रहे हो यार, शब्दों की क्रीड़ा कर रहे हो, कभी ये शब्द लगा रहे हो कभी वो शब्द लगा, तो मुझसे खेलते हुए भी व्यर्थ का परिश्रम क्यों कर रहे हो यार, क्यों पसीना आ रहा है तुम्हें, मुझे अपना ये फिर कभी पसीना पहुंचता है <coughs> तो बात कहती है तुम व्यर्थ में ही पसीना बहा रहे हो।
मुझे पसीना पहुंचते देख कहा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना नहीं सीखा कभी कि तुम व्यर्थ में पसीना बहा रहे हो यार? क्या तुमने अभी तक कभी भी सीधे सरल शब्दों से कोई बात है जो कहना नहीं सीखा क्या? सरलता से, सहजता से उपयुक्त शब्दों का प्रयोग करते भाषा को कभी बरतते नहीं सीखा क्या कभी तूने? तो ये तुम्हारे अगर नहीं सीखा तो ये तुम्हारे क्या है, अक्षमता है, अयोग्यता है और अप्रभावी अभिव्यक्ति की कमी है साहब तुम्हें। तुम प्रभाव प्रभावी तरीके से सीखा ही नहीं कि सीधे साधारण शब्दों में जो बात होती है उसको कैसे स्पष्ट है जो किया जाए। तो यहाँ पर ये होता अपनी कविता समाप्त। कील की तरह और शरारती बच्चे की तरह, यहाँ पर क्या है, उपमा अलंकार है। शरारती बच्चे की तरह और कील की तरह ऊपर आया जो उपमा अलंकार हो जाएगा। और पसीना पहुँचने, पसीना पे पे अनुप्रास अलंकार। बात ने पूछा, बात कोई पूछ सकती है तो क्या हो गया, मानवीकरण अलंकार हो गया यहाँ पर। ठीक है, जब हम टेस्ट लेंगे तो आगे इससे कैसे क्या सवाल बनेंगे उनका हम जिक्र है जो कर लेंगे। तो ये थी अपनी कविता, कुँवर नारायण साहब का पाठ हुआ पूरा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको सवालों का आइडिया होता रहे किस प्रकार के आपको सवाल है जो आते रहते हैं। कवि आदि गणेश हिंदी नाम से हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अड़तालीस सौ से ज़्यादा लोग जुड़े हैं, उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। <coughs> पढ़ाई के रिगार्डिंग आपकी अगर कोई समस्या रहती है कि किस प्रकार से क्या पढ़े, क्या टाइम टेबल करें, किस प्रकार से अपने आप को मोटिवेट रखें, तो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है एक आदि की आवाज़ नाम से, आदि की आवाज़ नाम से, उस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पर बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियो डाले हुए हैं पढ़ाई से संबंधित, जॉब के रिगार्डिंग, तो उनको सुनिए और अपने आप को मोटिवेट कीजिए, अपने आप के अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा का संचरण कीजिए। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।